नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Pathak Shivani Astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैं आपको तीन ग्रहों के बारे में पढ़ा रहा हूं, लास्ट वीडियो में पढ़ाया था कि तीन ग्रह अगर आपकी कुंडली में एक साथ होते हैं तो किस तरह के फल मिलते हैं। तो लास्ट वीडियो में बताया था मैंने आपको कि सूर्य चंद्र के साथ अगर अलग अलग ग्रह हों तो क्या फल मिलते हैं। अब जो हम पढ़ेंगे वो सूर्य मंगल के साथ अगर अलग अलग ग्रह हों तो क्या फल मिलते हैं, ये भी बहुत जरूरी है देखना। इसके बाद सूर्य बुध के साथ अलग अलग ग्रह हों तो क्या फल मिलते हैं। तो आज मैं इन तीन ग्रहों के बारे में आपको बताऊंगा। आप अपनी कुंडली ले लीजिए और चेक कर लीजिए कि आपकी कुंडली में तीन ग्रह अगर हैं और वो इस तरीके से हैं तो कैसा है। तो पहला हम चलेंगे सूर्य मंगल के साथ त्रिग्रह योग। सूर्य मंगल के साथ त्रिग्रह योग मीन्स कि सूर्य मंगल और बुध अगर एक साथ बैठे हों किसी कुंडली में, किसी एक स्थान में, सूर्य मंगल बुध, तो क्या फल होते हैं। तो सूर्य मंगल और बुध किसी कुंडली में एक स्थान में बैठे हैं तो शास्त्रों में लिखा है, भवती ख्यातो मल्ल साहसिको निष्ठुरो विगत लज्जय धन सुत कलत रहित सहरित तैरक कुज सौम्य। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं भवती ख्यातो मल्ल, मतलब भवती ख्यातो, ख्याति मीन्स, ख्याति मीन्स प्रसिद्धि, मल्ल मीन्स पहलवान। ऐसा मनुष्य जो होता है, मनुष्य प्रसिद्ध पहलवान होता है, साहसिको साहसी होता है, निष्ठुर होता है, विगत लज्ज थोड़ा निर्दयी होता है, धन सूत्र कलत रहित लज्जा रहित होता है, स्त्री पुत्र और धन से भी रहित होता है। यानी जिस पुरुष की कुंडली में सूर्य मंगल और बुध अगर एक साथ एक स्थान में बैठे हैं तो ऐसा मनुष्य प्रसिद्ध पहलवान तो होगा, पहलवानी का शौक रखने वाला होगा, साहसी होगा, निर्दयी होगा, कठोर होगा, लेकिन स्त्री पुत्र धन से रहित भी रहने के चांस उसके बन जाते हैं, सब्जेक्ट टू बशर्ते कि उसी कुंडली में धन भाव और लाभ भाव अच्छा हो। दूसरा आता है कि सूर्य मंगल गुरु अगर साथ हो तब क्या होगा। तो उसमें शास्त्रों में लिखा है कि बत्सी निपुणो महारथ है क्षितिपति मंत्री च भूपति वरपि सत्य वचन प्रचंड सह स्थित भी मैं गुरुर सूर्य। ये क्या बोलते हैं? गुरु सूर्य, ये बोलते हैं तैर भीम गुरु सूर्य, यानी बत्सी निपुणो महारथ है। अगर सूर्य मंगल और गुरु साथ साथ स्थित हो तो ऐसा व्यक्ति बत्सी निपुणो, बोलने में चतुर होता है, बहुत निपुण होता है, बहुत धनी होता है। क्षिति पति मंत्री चाहे भूपतिर वारपी, ये बोलते हैं कि ऐसा व्यक्ति राजा का मंत्री होता है, सलाहकार होता है। यानी राजा का मंत्री का मतलब ये हुआ कि पुराने जमाने में राजा का मंत्री, पर देशकाल परिस्थिति के हिसाब से आज की तारीख में वो किसी कंपनी के अंदर सीईओ के एडवाइजर हो या किसी कंपनी में बहुत बड़ी पोस्ट पे हो तो वो भी कहलाता है अगर सूर्य मंगल और गुरु अगर एक साथ साथ कुंडली में बैठते हैं।
सत्य बोलने वाला होता है, दबंग होता है, लेकिन थोड़ा क्रोधी होता है। ये देखिए, ये युति के फल हैं। ये तो आपको और तरीके से युति तो स्टडी करनी है, आपको देखना भी है कि सूर्य मंगल गुरु अगर साथ बैठे हैं, किस भाव में बैठे हैं, किस भाव के स्वामी बन के बैठे हैं, उसके हिसाब से भी आपको फलों का रिजल्ट बोलना है। लेकिन सूर्य मंगल गुरु अगर एक साथ हों तो ये वाले फल भी होते हैं। सूर्य मंगल और शुक्र अगर एक साथ हो तो क्या फल मिलते हैं? तब बताया गया है, नयनातुर कुलीन सुभगो वाक्य शल्यु संयुतो मनुज। ये बोलते हैं कि सूर्य मंगल शुक्र साथ साथ हों तो आंखों में परेशानी रहती है, नयनातुर कुलीन, विकार युक्त आंखें रहती हैं, अच्छे कुल में उत्पन्न होता है मनुष्य, कुलीन सुभगो, लोकप्रिय होता है, बोलने में कठोर होता है, वाणी में दोष से युक्त होता है, लेकिन वैभवशाली होता है, धन की कमी उसके पास नहीं रहती। अगर सूर्य मंगल शुक्र एक साथ हो, ठीक है, बोलने में थोड़ा कठोर होगा बट वैभवशाली होगा, थोड़ा आंखों में परेशानी होने के चांस उसके हो सकते हैं कि आंखों में कोई विकार हो उसके, ये थोड़ी दिक्कतें हो सकती हैं, और अच्छे कुल में उत्पन्न होने वाला व्यक्ति होगा, जातक होगा। अगर सूर्य मंगल और शनि एक साथ हों तब क्या होगा? सूर्य मंगल शनि एक साथ में उन्होंने बोला है, विकलांगो धन रहितो नित्यम रोगान्वितो मनुजय, स्वजन रहितो रिमूर्तर मूर्ख है, इक्षिता जार्क जमानु भी सहित। बोलते हैं सूर्य मंगल व शनि एकत्र स्थित हों तो मनुष्य शरीर में विकलता युक्त यानी विकलांगो, थोड़ा विकलांग वाली फीलिंग हो सकती है शरीर के अंदर कि भाई उसे किसी चीज का ऑपरेशन हुआ हो, किसी हाथ का ऑपरेशन हुआ हो या किसी पैर का ऑपरेशन हुआ हो, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। धनहीन हो सकता है, सदैव रोगी रहने वाला हो सकता है, अपने लोगों से रहित होता है और थोड़ा मूर्ख भी होता है, थोड़ा होशियार नहीं होता है इसके अंदर, ये ध्यान देने वाली बात है। अगर सूर्य मंगल शनि का एक साथ बैठना किसी कुंडली में अच्छा नहीं माना जाता, उसे माना जाता है कि विकलांगता भी हो सकती है। विकलांगो धन रहित हो, विकलांग हो सकता है, धन से रहित हो सकता है, नित्यम सोगान्वितो मनुजय, और नित्य रोग से युक्त हो सकता है, स्वजन रहित हो, अपने लोगों से रहित हो सकता है, अति मूर्ख है, मूर्ख हो सकता है। तो ये सब चीजें इसके अंदर दी हुई हैं कि अगर सूर्य मंगल शनि एक साथ बैठे हैं। अब हम लोग आते हैं सूर्य बुध के साथ अगर तीन तीसरा ग्रह बैठा हुआ है, यानी कुंडली में आपके सूर्य बुध और गुरु एक साथ बैठे हों तो मनुष्य कैसा होगा। तो इसमें लिखते हैं नेत्रातुरो अति धनवान शास्त्र कथा काव्य गोष्ठी शिल्प रत, यानी सूर्य बुध गुरु साथ साथ हों तो मनुष्य नेत्र रोगी होता है, नेत्र में रोग तो होगा लेकिन अति धनी होगा, शास्त्रों और काव्यों की गोष्ठी में निपुण होगा, कला युक्त होगा, लेखक या लिपिकर्ता होता है, बहुत बढ़िया लेखक बनता है या लिपिकर्ता बनता है।
सूर्य बुध शुक्र अगर साथ हो, तीनों साथ हो, तो क्या होता है? शुक्र बुध और शुक्र, तो तीनों साथ हो तो सदैव असंतुष्ट रहने वाला ऐसा व्यक्ति हमेशा अवितृप्तो वाचा हो भ्रमण रुचि प्रोषितो गुरु भी वितृप्तो, अवितृप्तो लिखा हुआ है, यानी कि हमेशा असंतुष्ट रहने वाला होता है, वाचा हो वाचाल होता है, बात करने वाला होता है, भ्रमण रुचि, उसकी रुचि घूमने में होती है बहुत ज्यादा, प्रोषित तो गुरु भी, गुरुओं द्वारा भेजा गया होता है, पूर्वजों द्वारा भेजा गया होता है, स्त्री कारण दुखी मन वाला होता है। तो सूर्य बुध शुक्र किसी कुंडली में साथ हैं तो वैसा व्यक्ति थोड़ा असंतुष्ट रहता है, बोलने में अच्छा रहता है बट घूमने का शौकीन होता है और स्त्री कारण दुखी रहता है। सूर्य बुध शनि अगर एक साथ हो तब क्या होगा? तो जातक नपुंसकों के समान आचरण करने वाला होता है। जातक जो है वो डरपोक की तरह एक आचरण करने वाला होता है, सबका द्वेष स्थान सबसे पराजित होता है, बंधुओं द्वारा त्यक्त रहता है। मतलब वो ऐसा व्यक्ति, सूर्य बुध शनि का योग कुंडली के लिए अच्छा योग नहीं है। ऐसा जातक जो है वो हमेशा डरपोक बना रहता है, सब सबसे सब उससे द्वेष रखते हैं, सबसे पराजित रहता है, अपने बंधुओं द्वारा त्यक्त रहता है, अपने बंधु भी इसको नहीं लाइक करते हैं, ये साथ में से होता है। तो ये था सूर्य बुध शनि का एक साथ होना। आगे मैं आपको सूर्य और गुरु के साथ डिफरेंट ग्रहों का योग बताऊंगा, तब आप उसको देखिएगा। और इसके अलावा आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और साथ में मैं सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग एडवांस astrology का कोर्स करने जा रहे हैं स्टार्ट, अष्टक वर्ग का भी, रेमेडीज के बारे में भी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।